Hello everyone, welcome to AD's Kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही ऑथेंटिक बंगाली Fish करी लेके आई हूँ, Hilsa Fish Curry. हिल्सा को बंगाली में इलिश भी बोला जाता है। इलिश बहुत तरीके से बनाया जाता है। आज मैं इसे सरसों और खसखस के पेस्ट से बना के दिखाऊंगी। खसखस को बंगाली में पोस्तो बोलते हैं। आज मैं इसे बहुत ही इजी वे में आपको बना के दिखाऊंगी। ये बहुत ही जल्दी भी बन जाती है और खाने में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने 8 पीसेस Hilsa Fish के लिए हैं, 7 से 8 हरी मिर्च लिया है। आप चाहे तो इसे कम ज़्यादा कर सकते हो अपने टेस्ट के अनुसार। अगर हरी मिर्च तीखी है तो आप इसे कम यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे सरसों और खसखस पहले से आधे घंटे के लिए मैंने पानी में भिगो के रखा था। खसखस यहाँ पे 2 टीस्पून लिया है और येलो कलर का सरसों लिया है जो कि 2 टेबल स्पून यूज़ किया है। आप चाहे तो ब्लैक और येलो दोनों सरसों ही मिक्स करके इसे बना सकते हो। बिना पोस्तों के भी आप इसे खाली सरसों के पेस्ट से भी बना सकते हो। इसे थोड़ी देर के लिए और हम पानी में भिगो लेंगे। तब तक हम बाकी इंग्रेडिएंट चेक कर लेते हैं। हाफ टी स्पून काला जीरा लिया है, कलौंजी जिसे बोलते हैं। 1/3 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे। 3 चम्मच दही लिया है जिसे पहले से फेंट के रखा है। दही देने से इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी हो जाता है। 3 चम्मच सरसों का तेल यूज करेंगे। चलिए अब हम Fish को मैरिनेट कर लेते हैं नमक और हल्दी से। थोड़ा सा नमक यूज़ किया है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर यूज़ किया है। इस तरह से हम इसे दोनों तरफ से इसे मैरिनेट कर लेंगे और 5 मिनट के लिए इसे एक साइड रख देंगे। अब हम पेस्ट तैयार कर लेंगे सरसों और खसखस का। साथ ही हम 4 से 5 हरी मिर्च ले लेंगे और थोड़ा सा सॉल्ट ले लेंगे। सॉल्ट देने से पेस्ट बहुत अच्छी तरह बनता है। दही भी हम इसमें डाल देंगे। इन सबको मिक्स करके एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब इसी में हम लाल मिर्च पाउडर और हल्दी भी दे देंगे। साथ ही बचा हुआ नमक भी इसमें हम दे देंगे। अब हम इसमें 1 कप पानी दे देंगे और इन सबको स्पून के हेल्प से मिक्स करके एक मिक्सचर तैयार कर लेंगे। आप अपने हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको ग्रेवी अगर बहुत थिन चाहिए तो आप पानी थोड़ा और ऐड कर दीजिए। पहले से ही मैंने कढ़ाई गरम कर लिया था, उसमें सरसों का तेल 3 टेबल स्पून दे दिया था।
काला जीरा दे देंगे हाफ टी स्पून और एक हरी मिर्च तोड़ के दे देंगे। उसके बाद सारे Fish इसमें हम ऐड कर देंगे। Fish देने के बाद जो मिक्सचर हमने तैयार किया था पेस्ट का, मसालों का और पानी का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ध्यान रखिए ये मिक्सचर के अंदर Fish डिप होना चाहिए पूरी तरह से। अगर ये अच्छी तरह डिप नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा और पानी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें साबुत हरी मिर्च हम दे देंगे और इसे लिड से ढक के 15 से 20 minute low to medium flame में हम कुक कर लेंगे। 15 मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे। देखिए ग्रेवी कितनी सूख गई है और गाढ़ी हो गई है। ठंडा होने के बाद ये ग्रेवी थोड़ी और थिक हो जाती है। अगर आपको ये ग्रेवी थोड़ी और थिक चाहिए तो आप थोड़ी देर इसे और बॉईल कर सकते हो। हमारी Hilsa Fish तैयार हो चुकी है। आप इसे गर्मा गर्म राइस के साथ सर्व करिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट के थ्रू हमें शेयर करिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। Thank you for watching my video.